Hello friends, it's me Vishakha Chaudhary, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। फ्रेंड्स, आज है ट्यूसडे और मैं आ गई हूँ फिर से एक न्यू फेशियल के साथ, जो कि VITAMIN C से भरपूर फेशियल है और ग्लो देने वाला है आपके फेस को बहुत ज़्यादा और अमेजिंग फेशियल है। सारा कुछ आपके घर में मिल जाएगा और बस एक चीज़ लाने की ज़रूरत है, वो भी कभी-कभी तो होती ही है <laughs> सबके घर में फल होते ही हैं, नहीं भी है तो कहीं भी मिल जाएगा वो। सो स्टार्ट करते हैं बहुत सारी बातें ना करते हुए। एंड डेफिनेटली बहुत अमेजिंग फेशियल है, आप लोग ज़रूर ट्राई, मुझे रिजल्ट शेयर करना। एंड फ्रेंड्स, मैं अपनी कुछ वीडियो और इंस्टा आईडी की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप लोग इंस्टा पे मुझे फॉलो कर लेना एंड वीडियोस ऑफकोर्स देख लेना, लाइक कर देना और जो फर्स्ट टाइम लाइक कर देना, कमेंट्स कर देना बहुत सारे <laughs> और जो फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलना है, ताकि मैं कुछ भी डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल जाए और आप लोग देख लो। सो, बहुत सारी बातें ना करते हुए आज का फेशियल स्टार्ट करते हैं। मेरे साथ करना है ना, चलो चलो स्टार्ट करते हैं। चलो
सो फ्रेंड्स, चलो स्टार्ट करते हैं आज का फेशियल। आज हम लोग करने वाले हैं संतरे से फेशियल। जी हाँ, संतरा खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है, लेकिन आज खाना नहीं है। आज हम लोग इससे फेशियल करेंगे। फर्स्ट इसको बहुत अच्छे से धुल लेना है एंड सुखा लेना है और उसके बाद हम लोग इसका छिलका उतारेंगे और बहुत ही ईजीली इसका छिलका उतर जाता है। एंड छिलके फेंकने नहीं हैं क्योंकि फेशियल में छिलके भी काम आने वाले हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। पहले हम लोग संतरे को पीस लेंगे मिक्सी में और सिर्फ दो बार ही घुमाना है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा नहीं, वरना इसके जो बीज होते हैं वो भी पिस जाएंगे। सो दो बार इसको सिर्फ घुमाना है बहुत हल्के से। और इसका जो जूस है ये देख लीजिए कुछ इस टाइप का हो जाएगा। और इसका जो जूस है वो हम एक बाउल में निकाल लेंगे पूरा छलनी की हेल्प से। ये देख लीजिए मैं कैसे निकाल रही हूँ, वैसे ही आपको निकालना है और बहुत ईजिली निकल जाता है, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट वाला काम नहीं है बिल्कुल भी। और इसमें बहुत ज़्यादा VITAMIN C होता है और VITAMIN C सभी को पता है कि हमारे फेस के लिए कितना अच्छा होता है। सो जूस निकल के तैयार है। नेक्स्ट हम लोग जो इसके छिलके थे वो भी पीस लेंगे बहुत अच्छे से और ईजिली पीस जाते हैं। मिक्सी में दो से तीन बार आप लोग ग्राइंड करेंगे एंड then हो जाएगा। ये देख लीजिए कितने अच्छे से पिस गया है। इसको भी हम एक बाउल में निकाल लेंगे और आगे मैं आप लोगों को बताऊंगी कि ये कहाँ काम आने वाला है। सो फर्स्ट मैं इसको एक बाउल में निकाल लेती हूँ। यहाँ पर ये देख लीजिए निकाल लिया है। ये दोनों चीज़ें हमारी रेडी है।
फर्स्ट स्टेप क्लींजिंग कैसे बनाना है हमें फ़र्स्ट हम लोग ले लेंगे एक बाउल एंड उसमें जो मैंने संतरे का रस निकाला हुआ है वही टू स्पून ले लूँगी एंड वन स्पून इसमें ले लूँगी मैं रोज़ वाटर और उसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी एंड ये तैयार है हमारा cleansing. Second step scrubbing. Scrubbing के लिए हम लोगों को एक बाउल ले लेनी है एंड नेक्स्ट जो छिलके हमने पीसे थे वही टू स्पून में ले लूँगी एंड टू स्पून ले लूँगी संतरे का जूस जो हमने निकाला था और इसमें मैं ले रही हूँ एक स्पून चावल का आटा। हाँ जी, अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है आप गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं या फिर बेसन भी ले सकते हैं। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ तीन से चार बूंद ग्लिसरीन और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर ग्लिसरीन आप लोगों को नहीं लेनी है तो आप विटामिन ई का कैप्सूल भी ले सकते हैं फ्रेंड्स। और ये हमारा स्क्रब तैयार है एकदम और ये बहुत अच्छा काम करता है। नेक्स्ट हमारी थर्ड स्टेप है फेशियल मसाज। फेशियल मसाज के लिए हमें एक बाउल ले लेनी है एंड उसमें मैं दो स्पून ले ले रही हूँ संतरे का रस एंड एक स्पून ले रही हूँ यहाँ पे मैं हनी। मैं यहाँ पे डाबर का यूज़ कर रही हूँ, आपके पास जो भी है आप वही यूज़ कर लीजिए। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ले रही हूँ ईवियोन का कैप्सूल। कहीं भी आसानी से किसी केमिस्ट की दुकान पे मिल जाता है, किसी भी मेडिकल पे मिल जाता है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक spoon aloe vera gel and then अच्छे से मिक्स करेंगे और ये हमारी मसाज क्रीम रेडी है। नेक्स्ट स्टेप है फेस पैक। ले लेंगे एक क्लीन बॉल एंड उसमें मैं ले रही हूँ four spoon orange peel powder and next मैं यहाँ पर ले ले रही हूँ ऑरेंज जूस जो हमने निकाला था वही। एंड नेक्स्ट मैं यहाँ पर ले रही हूँ बेसन एक स्पून या फिर आप यहाँ पे चावल का आटा भी ले सकते हैं, ऑप्शनल है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ले रही हूँ इवियोन का एक कैप्सूल, इसकी जगह आप एलोवेरा जेल भी ले सकते हैं फ्रेंड्स। और ये है तो बहुत अच्छी बात है, विटामिन सी और ही हमारे फेस पे एक साथ काम करेंगे तो इससे अच्छी ज़्यादा और कुछ चीज़ नहीं है। एंड ये हमारा फेस पैक बनके एकदम रेडी है। अब मैं आपको बताती हूँ कि कैसे ये यूज़ करने हैं। सो फर्स्ट स्टेप है क्लींजिंग। एक कॉटन बॉल ले लेंगे और उस डिप करेंगे एंड स्क्वीज़ करके उसको अच्छे से अपने फुल फेस पे बहुत अच्छे से क्लीन करेंगे अपना फेस। एंड उसको एक दो बार डिप करके क्लीन करना है फेस। बहुत ईजिली बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है, जो पोर्स है वो मिनिमाइज हो जाते हैं। सो नेक्स्ट स्टेप है स्क्रब।
सो फ्रेंड्स यहाँ पे स्क्रब लेंगे थोड़ा अपने हाथ में एंड स्क्रब करते रहेंगे। ये बार बार गिर रहा था। सो, अच्छे से आप लोग ले लेके बार बार लेना पड़ेगा और उससे स्क्रब करना पड़ेगा। बट फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा अच्छा वर्क करेगा। देखना अभी आप कितना ग्लो आ जाएगा इस स्क्रब के बाद ही। सो, आप लोग ज़रूर ट्राई करना मस्ट ट्राई करना ये फेशियल। एंड uh, मैं और भी फेशियल बता चुकी हूँ ये तो उनके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी आप लोग वो भी ट्राई करना। और यहाँ पे बहुत अच्छे से अच्छा हमारी नोज़ एरिया में और यहाँ चिन एरिया में black heads and white heads होते हैं सो यहाँ पे ज़्यादा करना। सी रिजल्ट्स देख लीजिए आप लोग। मैं स्क्रब के बाद ही इतना अच्छा फील कर रही थी, मेरी स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गई थी फ्रेंड्स। बहुत अच्छा स्क्रब है, आप लोग बहुत हल्के हाथ से करना और रिज़ल्ट देखना। नेक्स्ट फेस मसाज और यहाँ पर हम लोग थोड़ा थोड़ा क्रीम लेते रहेंगे, मसाज क्रीम लेते रहेंगे एंड अप्लाई करते हुए मसाज करते रहेंगे क्योंकि एक साथ तो अप्लाई नहीं हो रही थी। सो अच्छे से फुल फेस पे अप्लाई करके उसके बाद मसाज करेंगे। एंड फ्रेंड्स बहुत ही जेंटली हल्के हाथों से आइज़ के पास आपको मसाज करनी है एंड बहुत अच्छी मसाज क्रीम है। और अगर आप लोगों की बच जाती है मसाज क्रीम तो आप रख लीजिए, उसको फेंकना नहीं है। एज अ नाइट क्रीम उसको कुछ दिन आप दो से तीन दिन फ्रिज में रख के यूज कर सकते हैं। सो फेंकना नहीं। और यहाँ पे देख लीजिए मैं कैसे मसाज कर रही हूँ। ऐसे ही आप लोगों को भी मसाज करनी है। और उसके बाद आप इस फेशियल के रिजल्ट्स देख लें, बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स हैं। आप लोग ट्राई ज़रूर करना फ्रेंड्स। कुछ स्टेप्स हैं जो मैं इसमें बता रही हूँ, सो आप लोग देख लो एंड ट्राई करना। थोड़ा टाइम लगता है, अपने फेस को दिया करो फ्रेंड्स ज़रूर। जो टाइम से पहले झुर्रियाँ हो गई हैं, झाइयाँ हो गई हैं, उनको ख़त्म करने में बहुत हेल्प करेगा एंड हमारी स्किन टाइट करेगा और ब्राइट करेगा। जो चावल का आटा है उससे हमारी स्किन टाइटन होगी। एंड ये देख लीजिए आप, यहाँ पे ऐसा लग रहा था कि मैंने हाइलाइटर लगाया हुआ है, सो इतना ग्लो कर देगा आपके फेस को ये। नेक्स्ट स्टेप है यहाँ पे फेस पैक और यहाँ पे हमें एक थिक लेयर लगानी है, थिक लेयर अप्लाई करनी है, बिल्कुल भी आ, बहुत ज़्यादा पतली लेयर नहीं लगानी है, एक थिक लेयर अप्लाई करनी है फ्रेंड्स। बहुत अच्छे से फुल फेस पर थिक लेयर अप्लाई कर लूँगी मैं यहाँ पर। एंड फेस और नेक ऑल्सो, हर एक स्टेप में नेक का मैंने ध्यान रखा है और आप भी हर एक स्टेप में नेक का हमेशा ध्यान रखा करो क्योंकि जैसा हमारा फेस दिखे वैसा ही नेक भी दिखना चाहिए। तो इसलिए यहाँ पे मैं नेक और फेस पे दोनों पे एक थिक लेयर अप्लाई कर लूँगी। एंड उसके बाद यहाँ पे मैंने थिक लेयर अप्लाई कर ली है। उसके बाद पंद्रह से बीस मिनट आपको ये रखना है एटलीस्ट जब तक ये ड्राई ना हो जाए तब तक। एंड बाकी का जो फेस पैक बचा हुआ है उसको आप तीन से चार दिन या तो फ्रिज में रख लीजिए एंड या तो फिर मेरी तरह कर लीजिए, क्योंकि हाथ भी तो अच्छे अच्छे दिखने चाहिए। तो मेरा तो हमेशा जो फेस पैक बचता है मैं अपने हाथों में लगा लेती हूँ और अच्छे से चार से पाँच मिनट तक उसको मसाज करते हुए फिर उसके बाद धुल देती हूँ। आपके पास अगर टाइम है तो आप ज़्यादा टाइम दस मिनट भी रख सकते हैं और उसके बाद धुल लीजिए एंड रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आते हैं। यहाँ पर मेरा फेस पैक सूख चुका था और इसको एज ए स्क्रब उतारना है और उसके बाद ये रिजल्ट्स आपके सामने हैं और बहुत ही अच्छा मेरा फेस हो गया था। काफ़ी अच्छे इसके रिजल्ट्स थे, ये देख लीजिए। एंड फ्रेंड्स, अगर आपको आज का फेशियल अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना ताकि उन लोगों को भी इसके बेनिफिट्स मिल सके। एंड लाइक एंड कमेंट्स तो ज़रूर कर देना। एंड फ्रेंड्स, इसके 24 घंटे तक फेशियल करने के बाद आपको कोई भी फेस वॉश वगैरह यूज़ नहीं करना है। एंड मैं यहाँ पे टोनर यूज़ कर रही हूँ।
सो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको आज का ये फेशियल मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड फ्रेंड्स, uh, अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो आप लोग अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे, फेसबुक ग्रुप पे या फिर अपने फ्रेंड्स को, कज़न्स को, किसी को शेयर करना और ये बेनिफिट्स उनको भी मिल जाएं ताकि। एंड आप लोग ट्राई करना, इसको आप हफ्ते में दो बार कर सकते हैं या फिर ऑल्टरनेट डेज भी कर सकते हैं। और इसका फेस पैक आप लोग चार दिन बना के फ्रिज में रख सकते हैं, चार दिन से ज़्यादा नहीं लेकिन चार दिन रख सकते हैं। फ्रेंड्स डेफिनेटली आप ज़रूर इसको ट्राई करना और रिजल्ट्स मेरे साथ शेयर करना। और मैं ऐसे ही न्यू फेशियल हर हर हफ्ते आपके सामने लेके आती रहूँगी। और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मैं ऐसे ही उठाया और आप सबके साथ शेयर कर दिया। मैं पहले यूज़ करती हूँ, उसके रिजल्ट्स देखती हूँ, तभी आपके साथ शेयर करती हूँ। सो फ्रेंड्स ज़रूर आप लोग ट्राई करना एंड मुझे बताना कि आप लोगों के रिजल्ट्स कैसे रहे और कमेंट्स कर दिया करो। सपोर्ट मी गाइस एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye, take care, bye friends, bye.